साथियों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं DRAWING अध्यापकों के लिए, कला अध्यापकों के लिए कला विषय से संबंधित 100 चुनिंदा प्रश्नों का सेट, जो एक बार नहीं अनेक बार पिछली परीक्षाओं में आए हैं और आगामी परीक्षाओं में भी आएंगे। इसलिए इन प्रश्नों को एक बार नहीं अनेक बार देखना, जब तक ना हो याद तब तक देखना, क्योंकि ये प्रश्न आपकी परीक्षा में लगाएंगे नैया पार और आपको दिलाएंगे नौकरी। और तो साथियों बिना देर लगाए हो जाइए इन प्रश्नों को सुनने के लिए तैयार। और इन प्रश्नों को सुनने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और पूरी वीडियो देखने के बाद आप लाइक कर देना इस वीडियो को, यदि अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को शेयर इतना अधिक करना कि आपके साथ-साथ उन सभी का हो जाए भला जो देने वाले हैं DRAWING अध्यापकों के लिए परीक्षा, और हो जाए उनकी भी तैयारी। तो साथियों करते हैं वीडियो शुरू, बिना देर लगाए आ जाइए प्रश्नों के ऊपर। तो लीजिए आज का आपका पहला प्रश्न। अब के समूह कौन से हैं? नीला, पीला, लाल। जापानी कला इकेबाना क्या है? पुष्प संयोजन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर थ्री, भारतीय कला का स्वर्ण काल किसे माना जाता है? तो आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, गुप्त काल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर चार, वेदों की रचना किस भाषा में हुई थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, संस्कृत। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर पाँच, द्वितीय श्रेणी के रंग होते हैं? ऑप्शन नंबर सी, हरा, बैंगनी, नारंगी। और छठा प्रश्न है वुडकट तकनीक कौन सी कला के अंतर्गत है? तो ऑप्शन नंबर बी, छापाकला। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सात, प्रकाश में उपस्थित रंगों को हम किसके द्वारा देख सकते हैं? प्रिज्म के द्वारा। प्रश्न नंबर आठ है, अलंकारिक आलेखन किन रेखाओं से बनाए जाते हैं? तो आपका सही जवाब है लयात्मक रेखा, ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर नौ, बाटिक किसमें प्रयोग किया जाता है? कपड़े पर। प्रश्न नंबर दस, कामसूत्र के रचयिता कौन है? वात्स्यायन आपका सही जवाब है, ऑप्शन ए आपका सही जवाब है। रौद्र रस का रंग क्या है? ऑप्शन नंबर सी, लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से एक त्रियामी कला है, तो आपका सही जवाब है मूर्ति कला। तो प्रश्न नंबर तेरह, कागज की कतरनों से बनाए जाने वाले चित्र को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर सी, कोलाज। प्रश्न नंबर चौदह, निम्न में से मोम का प्रयोग कर किस विधि में चित्रण कार्य किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी, फैब्रिक चित्रण आपका इसमें सही जवाब है। प्रश्न नंबर पंद्रह, सामान्य पेंसिल में कौन सी सामग्री प्रयुक्त होती है? तो साथियों आपका सही जवाब है ग्रेफाइट, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न नंबर पंद्रह का आपका सही जवाब है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रश्न नंबर सोलह, शीतल प्रभाव उत्पन्न करने वाले रंग कौन से होते हैं? ऑप्शन नंबर बी नीला हरा। सुप्रसिद्ध जर्मन विद्वान प्रोफेसर निलहम ओस्टवाल्ड ने कितने रंगों का चक्कर प्रस्तुत किया था? तो आठ रंगों का चित्र प्रस्तुत किया था, यानी चक्कर प्रस्तुत किया था। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही जवाब है। उत्कीर्ण छाया चित्र को क्या कहते हैं? इंटेलिग इंटेगिलियो कहते हैं। चिकनकारी किससे संबंधित है? तो साथियों आपका सही जवाब है वस्त्र कला से। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर आपका बीस, विरोधी रंग कौन से हैं? तो हमारा है लाल और हरा, ऑप्शन ए। भारतीय चित्रकला के छह अंगों की व्याख्या किस प्रसिद्ध ग्रंथ में की गई है? तो आपका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर साथियों आपका इसमें डी है, जय मंगला। प्रश्न नंबर बाईस की ओर चलते हैं। रस कितने प्रकार के होते हैं? नौ होते हैं। प्रश्न नंबर तेईस, वाल वास पेंटिंग की शुरुआत किसने की थी? अविंदर नाथ ठाकुर इसका सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न का सही जवाब है। तो अब चलते हैं हम प्रश्न नंबर चौबीस की ओर। शीघ्रता से किया गया रेखांकन अथवा चित्रण क्या कहलाता है? तो साथियों स्केच कहलाता है। ऑप्शन बी आपका सही जवाब। प्रश्न नंबर पच्चीस है आपका ये। अब हम प्रश्न नंबर पच्चीस को करते हैं, किसके द्वारा स्क्रीन प्रिंटिंग की छपाई की जाती है? तो आपका डी सही जवाब है, रेशम के कपड़े के द्वारा। तो प्रश्न नंबर छब्बीस है, कला किस भाषा का शब्द है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सी यानी संस्कृत का शब्द है कला। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, वात्सायन के काम सूत्र में कितनी कलाओं का उल्लेख है? तो इसमें है साथियों चौसठ कलाओं का, ऑप्शन ए। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, नीले का पूरक अथवा विरोधी रंग कौन सा है? तो पीला इसका सही जवाब है, ऑप्शन बी आपका सही जवाब है। उस तत्व का नाम बताइए जिसके अभाव में चित्र रचना संभव नहीं है, तो धरातल इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर तीस, तो प्रश्न नंबर तीस है, नाट्य शास्त्र में भरत मुनि ने कितने भावों का वर्णन किया है? तो आपका उनचास यानी ए ऑप्शन सही है, फोर्टी नाइन यानी उनचास भाव हैं नाट्य शास्त्र में भरत मुनि ने बताया है। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों थर्टी वन, भारतीय संस्कृति के चार लक्ष्यों में से किसके साथ चित्रकला का संबंध है? तो इसमें काम आपका सही जवाब है। प्रश्न नंबर बत्तीस, चित्रण के धरातल के कितने आयाम होते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी दो।
प्रश्न नंबर तैतीस, किसी भी वस्तु अथवा आकृति की माप स्वतंत्र रूप से क्या कहलाती है? तो प्रमाण इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका साथियों तैतीस का। समान अथवा सामंजस्यपूर्ण अवयवों की पुनरावृत्ति से उत्पन्न निरंतरता को क्या कहते हैं? तो साथियों प्रश्न नंबर चौंतीस का है आपका ऑप्शन ए लय। प्रश्न नंबर पैंतीस, सर्वप्रथम किसने नाट्यशास्त्र में आठ रसों को बताया है? तो नाट्यशास्त्र में आठ रसों को बताया है साथियों भरत मुनि ने, और ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब है। तो प्रश्न नंबर छत्तीस, चित्र में रेखा है। तो चित्र में जो रेखा है आकृति को रूप देती है, प्रवाह पैदा करती है, चित्र को उभारती है, यानी इसमें सारे के सारे जवाब सही हैं, यानी ऑप्शन डी आपका सही जवाब है। उक्त सभी या सारे के सारे जो ऊपर लिखे गए हैं वो सही हैं चित्र में रेखा के लिए। तो साथियों आपका डी जवाब सही है। अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस की ओर। भारतीय चित्रकला में रंग के साथ किसका महत्व है? तो भारतीय चित्रकला में रंग के साथ महत्व है साथियों रेखा का। प्रश्न नंबर अड़तीस, आकृति को रूप किससे मिलता है? तो आकृति से को रूप मिलता है साथियों रेखा से, यानी आपका ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। तो आकृतियों से स्पष्ट होता है, तो आपका आकृतियों से स्पष्ट होता है साथियों ए इसका सही जवाब है। चित्र में प्राण किससे आता है? तो साथियों चित्र में प्राण आता है रंग से। वात्सायन रचित कामसूत्र की टीका में कला के संग का उल्लेख किसने किया है? तो इसका सही जवाब है आपका यशोधर, यानी यशोधर ने किया था। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर बयालीस, रस का क्या अर्थ है? तो साथियों दर्शक के मन में उत्पन्न आनंद की अनुभूति इसका सही जवाब है रस का अर्थ। परिप्रेक्ष्य सिद्धांत में महत्व है, तो किस चीज का महत्व है? दूरी और निकटता का महत्व है परिप्रेक्ष्य सिद्धांत के अंदर। तो दूरी और निकटता यानी ऑप्शन ए आपका सही जवाब है। दृश्य चित्र में परिप्रेक्ष्य से स्पष्ट होता है, वस्तु की स्थिति स्पष्ट होती है साथियों, ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। एक मकान का अंकन परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत के अनुसार क्या है? तो साथियों रेखीय परिप्रेक्ष्य इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर छियालीस, विष्णु धर्मोत्तर किससे संबंधित है? तो चित्रकला से संबंधित है, ऑप्शन ए आपका सही जवाब।
षडंग किससे संबंधित है? तो चित्रकला से संबंधित है साथियों। रस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो अभिनव गुप्त इसका सही जवाब है। तो प्रश्न नंबर उनचास, निम्नलिखित में से चित्रकला से क्या संबंधित नहीं है? तो लिपि इसका सही जवाब है। चित्रकला में सबसे अधिक महत्व किसका है? तो रंग का सबसे अधिक महत्व है साथियों, तो रंग इसका सही जवाब है। चित्रकला में सबसे अधिक महत्व रंग का होता है। लाल रंग किसका प्रतीक है? तो प्रेम का प्रतीक है लाल रंग साथियों। असंबंध क्या है? तो असंबंध मूर्ति होती है, तो ऑप्शन सी आपका सही जवाब। पारंपरिक भारतीय भित्ति चित्रों में से कौन से रंग प्रयोग में आते हैं? तो भूमि से प्राप्त रंग इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। जलरंगीय या वाश पेंटिंग को जल में कितनी बार डुबोया जाना चाहिए? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, आवश्यकता अनुसार। प्रश्न नंबर पचपन है साथियों, सबसे हार्ड पेंसिल कौन सी है? तो सबसे हार्ड पेंसिल है एच, यानी ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। प्रश्न नंबर छप्पन यानी फिफ्टी सिक्स की ओर चलते हैं साथियों। तो प्रश्न नंबर फिफ्टी सिक्स है, किस किस रंग के मिलाने से ग्रे बनता है? तो आपका सही जवाब है डी, काला और सफेद, काला और सफेद। किस किस रंग के मिलाने से काला रंग बनता है? तो साथियों कत्थई और नीला। तो नेक्स्ट है आपका, किस रंग के मिलाने से कत्थई मिलता है? लाल और हरा इसका सही जवाब है। तो प्रश्न नंबर उनसठ, भारतीय चित्र षडंग के सूत्रधार कौन है? तो यशोधर इसका सही जवाब है प्रश्न नंबर उनसठ का। तो प्रश्न नंबर साठ है, ओस्टवाल्ड ने कितने रंगों को रंगत चक्कर में रखा? तो आपका सही जवाब चार है। तो प्रश्न नंबर पाँच इकसठ है साथियों, चित्र में दृष्टिगत भार संयोजन के किस तत्व से जुड़ा रहता है? तो आपका सही जवाब है संतुलन। प्रश्न नंबर बासठ, उत्कीर्णन कार्य किसके द्वारा संपादित होता है? तो साथियों मूर्तिकार इसका सही जवाब है, उत्कीर्ण कार्य संपादित होता है मूर्तिकार के द्वारा। कर्णवत रेखाएं क्या भाव प्रकट करती हैं? तो व्याकुलता इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर चौसठ की ओर चलते हैं अब हम। प्रजनन एवं विकास का प्रतीकात्मक रंग कौन सा है? तो हरा इसका सही जवाब है। कौन सा रंग ज्ञान को प्रदर्शित करता है? तो नारंगी इसका सही जवाब है। षडंग का पहला अंग कौन सा है? रूप भेद है षडंग का पहला अंग, ऑप्शन सी सही जवाब। कलाना पर्वम चित्रम धर्मार्थ कामम मोक्षम दम किस पुस्तक से उद्धृत है? तो ये है साथियों चित्र सूत्र में उद्धृत। प्रश्न नंबर अड़सठ, जल रंग चित्रण में पोत का प्रभाव किस कागज पर अच्छा उभरता है?
तो मोटे कागज पर अच्छा उभरता है। प्रश्न नंबर 69, सौंदर्य क्या है? तो सौंदर्य साथियों रस निष्पत्ति है, रस निष्पत्ति आपका सही जवाब है। प्रश्न नंबर 70, चित्रकला में दूरदृष्टि लघुता क्या होती है? तो ऊपर से नीचे की ओर दृष्टि या नीचे से ऊपर की ओर दृष्टि, ये आपका ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब है। तो नेक्स्ट चलते हैं हम 71 क्वेश्चन की ओर। मनुष्य अपने भाव को कला के द्वारा प्रकट करता है, यह कथन किसका है? तो साथियों रस्किन इसका सही जवाब है, ऑप्शन सी आपका सही जवाब। सूर्य किरणों के रंगों का प्रयोग किस लिए किया जाता है? आभासी चित्रण के लिए किया जाता है। तो 73, एक पूर्ण चित्र में कितने सतह होते हैं? अनगिनत होते हैं साथियों। नेक्स्ट आपका है प्रश्न नंबर, भारतीय झंडे में प्रयुक्त चक्कर का रंग, तो सी ऑप्शन। 75, टेम्परा तकनीक में किस माध्यम का प्रयोग होता है? तो जल रंग, ए ऑप्शन आपका सही है। तो टेम्परा की शुरुआत कहाँ हुई? अजंता से हुई थी साथियों। तो 77 है आपका, बंधक किसमें प्रयुक्त किया जाता है? तो बाटिक में किया जाता है। नेक्स्ट है 71, समरांगण सूत्रधार के लेखक कौन हैं? तो समरांगण के राजा भोज आपका सही जवाब है। तो नाट्य शास्त्र के प्रणेता कौन है? तो नाट्य शास्त्र के प्रणेता हैं भरत मुनि आपका सही जवाब है। तो प्रश्न नंबर 80, वर्ण के लिए भारतीय चित्रकला के षडंग में किस शब्दावली का प्रयोग किया जाता है? तो वर्णिका भंग इसका सही जवाब है। सादृश्य का क्या अर्थ है? तो सादृश्य का अर्थ है साथियों आपका आकृति में समानता, ऑप्शन नंबर सी। अरस्तु के अनुसार कला क्या है? तो अनुकृति आपका सही जवाब है। तो कला एक अभिव्यक्ति है, किसका कथन है? ये क्रोचे का कथन है, ऑप्शन सी आपका सही जवाब। भारतीय चित्रकला के षडंग में अनुपात को किस शब्द से परिभाषित किया जाता है? तो साथियों प्रमाण इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है भारतीय चित्रकला के षडंग में। तो नेक्स्ट है मोनोक्रोम क्या है? एक ही रंग के टोन। चित्रण की विधि क्या कहलाती है? तो प्रश्न नंबर छियासी का है तकनीक आपका सही जवाब है। प्रश्न नंबर सतासी, फ्रेस्को की तकनीक कौन सी है? तो साथियों ए तथा ब फ्रेस्को की तकनीक है। तो अब हम चलते हैं 88 की ओर। तो 88 है आपका साथियों प्रश्न 88, ये दर्शक को घन के कितने तल दिखाई देते हैं? तो तीन इसका सही जवाब है, दर्शक को घन के कितने तल? तीन। सैरीग्राफी में किस कपड़े का प्रयोग होता है? तो सिल्क इसका सही जवाब है, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो प्राइमिंग किसमें प्रयुक्त की जाती है? तो तेल चित्रण के अंदर आपका की जाती है। फैक्सेटिव किसमें प्रयुक्त होता है? तो फैक्सेटिव साथियों प्रयुक्त होता है ऑप्शन बी पेस्टल में। तो नेक्स्ट है, हीटर तथा स्टोव किसमें प्रयुक्त होता है? तो बाटिक इसका सही जवाब है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। तो नेक्स्ट है 93, पैटर्न क्या है? रंग एवं आकारों का पूरांकन है, ऑप्शन बी आपका सही जवाब। टेक्सचर क्या है? धरातल का गुण है साथियों टेक्सचर। तो 95 क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चारकोल किस लकड़ी से बनता है? तो सागौन की लकड़ी से बनता है ए। कैथारसिस का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका सही जवाब है साथियों आपका अरस्तु, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है इंटी इंटेगिलियो क्या है? तो इंटेगिलियो है साथियों छापा कला है, ऑप्शन सी। आधुनिक वुडकट छापा चित्रकार ब्लॉक पर रंग लगाने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? तो रोलर का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन नंबर डी। चमड़ा रोलर का इस्तेमाल किसमें होता है? लिथोग्राफी में होता है। तो इस प्रकार आपका हंड्रेड खसड़ा क्या है? तो स्केच है साथियों। इस प्रकार आपके
सौ प्रश्न पूरे हुए और इन प्रश्नों ने आपकी लगानी है नैया पार। तो साथियों इन्हें देना अपार प्यार, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपके लिए वीडियो करके तैयार, और ऐसी ऐसी वीडियो को आप देना भरपूर समर्थन। और अगर अभी तक नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को कर दो शेयर, क्योंकि इतनी अच्छी वीडियो कहीं कहीं मिलती है और वो यहीं मिलती है, the wisdom classes पर मिलती है साथियों। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, अगली बार जल्द मिलेंगे, अगली बार अच्छे से मिलेंगे और अच्छे विषय की लेकर वीडियो आपका ज्ञान बढ़ाने के लिए। तब तक के लिए राम राम, वंदे मातरम।